हेलो दोस्तों वेलकम ये फोटो आजकल इंटरनेट में बहुत ज़्यादा वाइरल हो रही है जिसमें मोदी जी खड़े दिख रहे हैं और ये शक्स बैठावा दिख रहा है और ये चर्चा शुरू हुई ये शक्सकिर है कौन तो आज ये कंप्लीट वीडियो है इस बंदे क सबसे अमीर व्यक्ति कैसे 5000 के इन्वेस्टमेंट को इनोंने 43,000 करोड में बदल दिया क्या है इनका हर्शब महता कनेक्शन ये सारी बाते और इनके अभी इसके इन्वेस्टिंग के लावा और कौन-कौन से बिजनस प्रोफेशन्स है और इसके लावा इनका आने वाला वे राकेश जुन-जुनवाला की आखिर शुरुआत कैसे हुई राकेश जुन-जुनवाला की पिताजी इंकम टेक्स ओफिस में काम करते थे तो घर में में शाहिए बात पती चलती थी टैक्स शेयर्स पैसा प्रॉफिट तो बचपन से 10-12 साल की उमर से इनके जज़गी किया जो काम करना करो अपनी इच्छा से करो बट खुद के पैसे से करो मेरे पैसे से मत करना तो जब उनके पिता जी ने कभी आ खुद के पैसे से करना तो राकेश जुन-जुनवाला ने खुद की सेविंग देखी बले भाई आपने पास तो पांच हजार रुपे हैं अब अप पांच हजार शेर 43 रुपेज में लिए और वो तीन मेने के अंदर शेर हो गया 143 यानि पांच लाख रुपे का शुद्ध मनाफ़ा यह इनकी जिंदिगी का पहला बड़ा प्रॉफिट था उसके बाद इन्होंने इस स्ट्रिंग को जारी रखा उन्हों स्टॉक्स डेखते रहे रिसर्च करते रहे दूसरे में लगाते दीरे दीरे करके इन्होंने 1986 से लेके 89 के बीच में 20-25 रुपे इन्होंने उसी पैसे को हर्षद महता कनेक्शन यह 90 का दौर था उस समय हर्षद महता बिग बुल हुआ करते थे देखो आप थोड़ा सा में इसको समझाने के लिए आपको एक बाद स्टॉक मार्केट समझाता हूं स्टॉक मार्केट में दो तरह के लोग होते एक होते हैं बुल और को कहते हैं इमाट वाले उनके साथ और एक मनु मुंदड़ा जी उनके साथ थे और यह मंदडिया ग्रूप में आते थे यह कहते थे जब टूटेगा तब हम पैसे कमाएंगे तो उस समय अगर आपने स्केम 92 सीरीज देखी होगी तो शेयर मार्केट में जब हर्षद महता जी उपर और हम पार टेडिया जाने के बाद क्योंकि यह मंडडिया थे इननों अने समय आपने मोटी वेल्थ इसको कहते हैं उस समय प्रेंट कि बहुत हो गया में मझे लगता है कि मर् su we मैं भी अगला बिग बुल में ही हो जाओ मार्केट अगले 20-25 सालों में 35-40 जार तो जाएगा तीने सार से सीरो नहीं होने वाला है अभी टाइम है बुल बनने का पेर बनके मुंकली खाने का टाइम गया यह भाई नहीं तहीं बोल रहा हूं अगला बिग बुल में वन जाओ और यह डिसाइड करके इन्होंने अपनी जर्नी मंदडिये से तेजडिये की तरफ की और यह बीर से हटके बुल की तरफ आ गए और बैरत की एकोनोमी पे दाओ लगाने लगे उस दौराण इनकी शादी हो गई थी तो उन्होंने एक कंपनी नहीं बनाए अपनी रेर इंटरपाइज़े तो राकेश जुन-जुन वाला और इनकी वाइफ थी रेखा तो रा रे रेखा का रे बन मिला के बनी रेर एंटरपाइज़ इन्हों ने 2003 में रेर एंटरपाइज़ बनाई और उसमें उन्होंने अपने परसनल इंवस्टमेंट चालू किये और इनका जो लाइफ चेंजिंग इंवस्टमेंट है जिसकी वज़े से पूरी दुनिया इनको जानती है यह आज की डेर मेंगे 43,000 क्रोड मेंसे 11 800 क्रोड उकलोथा शेर है वो था टाइटन हो ने टाइटन 2022 के चार क्रोड 20 लाग शेर टाइटन के खरीदें तीन रुपें की रेट पे अज वो तीन रुपे का टाइटन हैf 25 रुपें और इनकी टोटल इन świeल्ई की सारे नान इंवस्मेंट की ल्यूपे ने 1.500 रुपे लिया था साड़े 900 पहुंच गया सौ क्रोड लगाए थे साड़े 600 क्रोड हो गये और उसके बाद क्योंकि बिग बुल थे फिर इस शेर बहात लगाते हो शेर बागता जाता आज इनके पॉट्फोलियो में 37 से जादा स्टॉक है जिसमें क्रिसल भी है इंडिया बुल्स भी है एसकॉर्ट भी है और बहुत सारे अलग बड़े-बड़े ब्रैंड इनके साथ शामिल है इनके टोटल आज सुबह जब ये विडियो बन रहा है समय इनकी जो वैल्यू है वह है यहाले सजार क्रोड रुपे पूरे पॉर्टफोलियो की वैल्यू अब आपके दूसरे सवाल का जवाब देता है कि इनको मार्केट में बिग बूल क्यों कहते हैं क्योंकि अब बुब्ल वो हैं जो किसी शेर के प्राइस को करीते हैं और रोकेट हो जाता है उसे बिग बू प्रेषयक वारनी कहा जाता है ॹपागर किन यह को इंडियान चला कियों कहा जाता है कि वौर्ण बफेट एक पर्टिक्लर मैथोड ऑफ इंवेश्टि में आपकर ते Caribbean म ende nya तो कई एक बाड़ियाhte के स्टडी ऑशब्राइस को शेर ऑर रखलो एसा नहीं की है किसमें है जो खरीद लिया वो तीन रुपे के शेर पर बैठा तीन का च्छे होता तो लोग बेज देते कई तीस पर बेज देते यह बस बैठें यह पच्छी सो पर बेचा नहीं है बस बैठें इसे इनको वारन बफे भी का जाता है और इनके बैठने का फाइदा क्या है यह किंग ओ इस लाग शेर है 17 करोड के लगबक का डिविडेंट आ रहा है सिर्फ टाइटन से इनके पास क्रिसल के बहतर लाग शेर है वहां से क्रिसल ने अभी क्या है कि 19 रुपे का डिविडेंट पर शेर पर दे रहे हैं बहतर लाग को आप 19 से मल्टिप्लाइए कर लो तो करोडों इनकी डिविडेंट से इंकम आ रही है इस इंकम का क्या करते हैं सक्सेसल इंवस्टर वह होता है तो डाइवर्शिफाय करता तो इंके पिताजी काफी इनको कहा करते थे तो सन 2008 से इन्होंने ये प्लेज लिये कि जिता भी इनका profit होता है dividend से income आती है उस dividend की income का 25% ये दान करते हैं दूसरा इसके लावा ये अलग-अलग ventures में भी है इनका एक most popular venture जिसको हम कहेंगे एक hangama music आपने सुना होगा hangama app भी आपने देखा होगा एक company जिसर राकेश जुन जुन वाला ही है और अभी राकेश जुन जुन वाला का एकदम latest नया venture जो आने वाला है अभी अभी आपको पता चल रहा है airline market में काफी हलचल हो रही है Tata ने भी Air India को वापस खरीद लिया है उस पर भी इमारे एक detail उसी मिली है यह 2022 से इसकी airline की शुरुआत कर देंगे अगले चार साल में टोटल सतर प्लेइन करी करने वाले यह कह रहे है कि अब तक की सबसे सस्ती बढ़िया सुविधा वाली हम एरलाइन लाँज करने वाले तो क्योंकि यह बिग बूल है वारन बॉफ है तो हम देखते हैं कि इस मार्केट में क्या होता है तो आई होप इस वीडियो में आपको बहुत सारी यूनीक जानकारी मिली होगी जैसे आप नोटिस किजेगा कि यह जब इन्होंने पाज़ार का इस वीडियो में देखे होंगे तो अगर आप लोग मेरे से और डीटेल में जानना चाहते हैं वन टूवन बात करना चाहते हैं कि रहुल जी मेरे बिजनस रिलेटेट सवाल है मैं आपसे डारेक्ट पूछना चाहता हूं यह आपने पाच-पांच-दद-दस मिनट की वीड सेशन होगा एक्स्लूजिव के स्टडी सेशन होगा और आपको 14 घंटे की प्री रिकॉर्डेट बिजनस रिलेटेट बहुत सारी वीडियो बहुत सारी इबुक मिलने वाली है बाकी डीटेल आपको महां मिल जाएगी तो तब तक के लिए अगली वीडियो का इंतजार कीज क्या बनानी है मुझे चैट बोक्स में बताइए तब तक के लिए धन्यवाद चेहन